परिचय बच्चों, क्या मुझे तुम में से कोई जयामिती का अर्थ बता सकता है? सर, ये गणित की सबसे प्राचीन शाखा है हाँ, लेकिन क्या तो में से परिभाशित कर सकती हो? कोई और? सर, विभिन आकारों और आमापों के अध्यन को जयामिती कहते हैं बिल्कुल सही, जयामिती के कई प्रकार होते हैं जैसे युकलीटियन जयामिती, घर युकलीटियन जयामिती, निर्देशांक जयामिती इत्याती आज हम निर्देशांक जयमिती के बारे में सीखेंगे, तो आओ शिरू करें उद्देश्य इस पार्ट के अंद में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे निर्देशांक जयमिती की अवधारणा समझना कारतिय पधति की व्याख्या करना निर्देशांक आक्षियों से किसी बिंदू की लाम्बिक दूरी मापना यदि निर्देशांक ग्यात हो तो किसी तल में एक बिंदू का निर्धारन करना निर्देशांक जयमिती में प्रयोक्त पदों को परिभाशित करना परिभाशा ग्रिट चैतिज और उर्द्वा धर रेखाओं के प्रारूप को ग्रिट कहते हैं, जो समानिता वर्ग का निर्माण करते हैं। X अक्ष किसी ग्रिट पर एक चैतिज संख्या रेखा, X, सबसे छोटी और ज्यादा तर चैतिज रेखा होती है। Y अक्ष निर्देशांक पर एक उर्द्वा धर रेखा, Y सबसे बड़ी रेखा होती है और सीधे उपर को जाने वाली या उर्द्वा धर होती है। निर्देशांक किसी ग्रिड में किसी बिंदू की अवस्थिती का निर्धारन करने वाली संख्याओं का क्रमित युक्म जैसे तीन, चार। निर्देशांक जैमिती की परिभाशा निर्देशांक जैमिती, जैमितिये रूप से निरूपित संख्याओं के क्रमित युक्म का अध्यान है। किसी तल में किसी बिंदू की अवस्थिती को निर्धारित करने की पधधती या निर्देशांक जयमिती का प्रारंभिक विकास रहने दकार्ते ने किया था. इस पधधती को प्राया कार्तिय पधधती कहा जाता है. कार्तिय पधधती कारतिये निर्दशांग पधती का प्रयोग बिंदू के निर्धारण और ग्राफ रेखाओं को खीचने में किया जा सकता है इसे आयता कार निर्दशांग पधती भी कहा जाता है मुलता या दो संख्या रेखाओं का युक्म है X-Aक्ष और Y-Aक्ष X अक्ष को भुज भी कहते हैं Y अक्ष को कोटी भी कहते हैं निर्देशांकों को बंद कोश्ठक में लिखते हैं X निर्देशांकों पहले और Y निर्देशांकों उसके बाद लिखते हैं केंद्र या दोनों अक्षों का प्रतिछेद शुन्ने शुन्ने होता है कार्थिये पदती में प्रयुक्त पद आईए आगे बढ़ने से पहले कुछ परिभाशाओं को देखें संख्या रेखा एक सीधी रेखा होती है जिस पर पूरांक समान दूरी पर बिंदू के रूप में चिहनित होते है मूल बिंदू एक संख्या रेखा जो एक निश्चित बिंदू दूरा दो सम्मित आदे भागों में बटी होती है उसे मूल बिंदू कहते हैं या संख्या शूनने होती है निर्देशांक तल एक दूई विमिये तल में प्रतीक बिंदू एक निश्चित संख्याद्वारा प्रदशित होता है और इसके उलट भी सत्य है। इसे एक्स वाई तल भी कहते हैं। निर्देशांक अक्ष धनात्मक और रिनात्मक दोनों तिशाओं में एक्स अक्ष और वाई अक्ष को संयुक्त रूप से निर्देशांक अक्ष कहते हैं। चतुर्थांश अक्ष तल को चार चतुर्थांशों में विभाजित करता है। प्रथम चतुर्थांश में X और Y धनात्मक होते हैं। दूसरे चतुर्थांश में X रनात्मक लेकिन Y धनात्मक होता है। तीसरे चतुर्थांश में X और Y दोनों रनात्मक होते हैं। निर्देशांक अक्षों से किसी बिंदू की लाम्बिक दूरी का मापन आईए, अब सीखें कि एक बिंदू की निर्देशांक अक्ष से लाम्बिक दूरी कैसे मापी जाती है अब X और Y अक्षों से बिंदू A की लाम्बिक दूरी का मापन करना सीखें हल, X अक्ष पर लंब AM खीच ये और Y अक्ष पर लंब AN खीच ये हम देख सकते हैं कि बिंदू A की X अक्ष के सापेक्ष धनात्मक दिशा में Y अक्ष से मापी गई लामबिक दूरी है AN बराबर OM बराबर दो एकक और बिंदू A की Y अक्ष के सापेक्ष धनात्मक दिशा में X अक्ष से मापी गई लामबिक दूरी है AM बराबर ON बराबर तीन एकक निर्देशांक ग्यात करना निर्ने लिखित तल में बिंदू A के निर्देशांक ग्यात कीजिए चरण एक, बिंदू एका, एक्स निर्देशांक, घटा तीन है जैसा कि नीचे दिखाया गया है, एक्स अक्ष के सापेक्ष, वाई अक्ष से मापी गई इसकी लांबिक दूरी तीन है चरण दू, बिंदू एका, वाई निर्देशांक, पांच है जैसा कि नीचे दिखाया गया है, वाई अक्ष के सापेक्ष, एक्स अक्ष से मापी गई इसकी लांबिक दूरी पांच है चरण तीन, अब पहले एक्स निर्देशांक और फिर उसके बाद वाई निर्देशांक को लिखकर निर्देशांकों को कोश्ठक में बंद कीजे इस प्रकार बिंदू एका निर्देशांक, घटा तीन, पांच है निर्दे शांक तल में एक बिंदू को आलेखित करना आईए अब निर्दे शांक तल में एक बिंदू आलेखित करना सीखें आईए निर्दे शांक तल में एक बिंदू A, घटा 4, 6 को आलेखित करें चरण एक निर्देशांग तल में बिंदू A को आलेखित करने के लिए हम निर्देशांग अक्ष खींचते हैं और अपने एककों का चयन इस प्रकार करते हैं कि दोनों अक्षों पर एक सेंटिमीटर एक एकक को निरुपित करता हो. चरन दो मूल बिंदू से प्रारंभ करके रनातमक X अक्ष पर चार एकक गिनिये जोकी घटा चार है और संगत बिंदू M के रूप में अंकित कीजिए. चरन तीन अब मोल बिंदू से धनात्मक वाई अक्ष पर 6 एकक गिनिये जो की 6 है और संगत बिंदू को N के रूप में अंकित कीजिए चरण 4 M से प्रारंब करके Y अक्ष पर धनात्मक दिशा में 6 एकक गिनिये और N से शुरू करके X अक्ष पर रनात्मक दिशा में 4 एकक गिनिये दोनों रेखाओं के मिलन बिंदु को A के रूप में अंकित कीजिए क्या आप जानते हैं? सर आइसेक न्यूटन ने सर्व प्रत्थम त्रीतिय घात के बहुपदवाले आक्रितियों और ग्राफों के संग्रह में रनात्मक निर्देशांकों का प्रयोग किया था निर्देशांक जयामिती को विशलेश रनात्मक जयामिती भी कहते हैं यानि निर्दिशांग पद्धती और बीजगनित एवं विशलेशन के सिध्धांतों के प्रयोग से जयामिती का अध्यान। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संख्षेप में दोहराएं। निर्दिशांग तल एक्स वाई तल एक दुई विमिये तल जिसमें प्रतीक बिंदू सिर्फ एकी ही संख्या से प्रदशित होता है और इसके उलट भी सत्य है। तल की क्षेतिच रेखा को एक्स अक्ष और उर्द्वा धर रेखा को वाई अक्ष कहते हैं। निर्देशांग अक्ष तल को चार चतुर्थांशों में विभाचित करते हैं। किसी बिंदू की वाई अक्ष से दूरी उसका एक्स निर्देशांग या भुज कहलाती है। मोल बिंदू का निर्देशांग शुनने शुनने होता है। किसी बिंदु का निर्देशांग पहले चतुर्थांश में धन धन, दूसरे चतुर्थांश में रिन धन, तीसरे चतुर्थांश में रिन रिन और चौथे चतुर्थांश में धन रिन के रूप में होता है.